जब भी आपको थंड लगती है या डर लगता है या फिर बहुत strong कोई emotion आप feel करते हैं आपके हातों पर आपकी body पर goose bumps आ जाते हैं लेकिन कभी सोच कर देखा दोस्तों goose bumps आते क्यों हैं असल में बात किया है हमारी skin की नीचे हजारों छोटी-छोटी muscles हैं जिने अरेक्टरपि नहीं होता बलकि जितने भी long-haired mammals होते हैं उन सब में होता फरी animals जैसे कि बिलिया जब उन्हें डर लगता है उनको भी goose bumps आते हैं उनका size बड़ा होकर दिखता है तो अगर उन पर कोई हमला करने वाला है तो वो शैट डर कर भाग जाए क्योंकि वो इतनी बड़ी हो गई है दूसरा purpose है जानवरों को ये थंड से बचाते हैं लेकिन और भी interesting चीज़ ये है कि इनसानों में goose bumps का कोई purpose नहीं है actually में इनसानों में goose bumps आना एक evolutionary trait है जो हमारे ancestors के लिए useful हुआ करता था एक फर्क यहाँ पर यह है कि इनसानों को तब भी goose bumps आते है जब हम strong emotions feel करते हैं जैस